What's up guys, this is Deepak. Welcome to the lesson number 13 of YouTube ads. पिछले लेक्चर में हमने बात कर लिया एड सीक्वेंस के बारे में कि किस तरह से आप एड सीक्वेंस का यूज़ करोगे एंड आप अपने मार्केटिंग मैसेज को सिस्टमेटिक तरीके से आप अपने ऑडियंस तक पहुंचाओगे, राइट। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप किस तरह से Re-Marketing Ad दिखा सकते हो अपने ऑडियंस को, ओके। एंड सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि Re-Marketing Ads क्या होती है एंड Re-Marketing Ads बनाने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, राइट। Re-Marketing Ads, सपोज करो आपकी कोई YouTube चैनल है या फिर आपकी कोई वेबसाइट है, राइट। एंड सपोज करो कुछ यूजर्स आपके वेबसाइट पे आ रहे हैं एंड आपके वेबसाइट के पेज को विजिट कर रहे हैं या फिर कुछ एक्टिविटी कर रहे हैं, राइट। उन लोगों को आप दोबारा ऐड दिखाना चाहते हो, राइट। सपोज करो आपकी कोई YouTube चैनल है एंड जो लोग भी आपके वीडियोस को अभी देख रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं आपके चैनल को, ओके, या फिर शेयर कर रहे हैं, इन सारे ऑडियंस को आप दोबारा ऐड दिखा सकते हो एंड इसे हम बोलेंगे Re-Marketing Ads, राइट। तो स्टार्ट करते हैं Re-Marketing Ad बनाना। उससे पहले मैं एक बात बताना चाहता हूँ आपको कि Re-Marketing Ad के लिए ये ज़रूरी है कि आप ऐड अकाउंट बनाओ एंड आपका जो ऐड अकाउंट है वो आपके YouTube चैनल से, जिस YouTube चैनल का वीडियो आप यूज़ करोगे उस YouTube चैनल से लिंक होना चाहिए, राइट। प्लस आपको दो स्टेप्स लेने हैं। फर्स्ट स्टेप, आप बनाओगे ऑडियंस, राइट, आप ऑडियंस बनाओगे एंड उसके बाद आप ऐड बनाओगे, राइट। अब ऑडियंस आप कैसे बनाओगे इसके बारे में भी डिस्कस करते हैं, राइट। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जाना है टूल्स एंड सेटिंग्स में, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, राइट। एंड यहाँ पे आपको दिख रहा है ऑडियंस मैनेजर, राइट। एंड इस प्लस के साइन पे मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शंस आ रहे हैं, website visitors, app users, YouTube users, customer list and custom combination, okay. अभी हम YouTube ads के बारे में ही बात कर रहे हैं तो मैं लूँगा YouTube यूजर्स, राइट। आपके वेबसाइट के विजिटर्स को अगर दोबारा ऐड दिखाना चाहते हो तो आप वेबसाइट विजिटर्स ले सकते हो एंड आगे इन सारे ऑप्शंस के बारे में हम बात करेंगे। अभी मैं सेलेक्ट करता हूँ YouTube यूजर्स। अब यहाँ पे सिंपल आपको लिखने हैं ऑडियंस नेम। तो सपोज करो मैं ऑडियंस नेम लिख लेता हूँ। सपोज करो मैं Re-Marketing Ads बना रहा हूँ जिन लोगों ने भी मेरे वीडियोस को लाइक किया है, राइट, लाइक्ड वीडियोस।
ओके, एंड, uh, यहाँ पे मैं सेकंड ऑप्शन लिस्ट मेंबर, आप किसे ऐड दिखाना चाहते हो, viewed any video from a channel, जिन लोगों ने आपके चैनल के किसी भी वीडियो को देखा है आप उसे ऐड दिखाना चाहते हो, या फिर व्यूड सर्टेन वीडियोस, जिन लोगों ने आपके चैनल के सर्टेन वीडियोस को देखा है, कुछ वीडियोस को देखा है, right. Viewed any videos as an ad, जिन लोगों ने आपके किसी भी वीडियो को देखा है एज एन एड, आपने कभी ऐड बनाया होगा, राइट, एंड, uh, किसी भी ऐड को आपके ऑडियंस ने देखा होगा, राइट, या फिर viewed certain videos as ad, आपके किसी ऐड को देखा होगा आपके ऑडियंस ने, right. Subscribe to a channel, जिन लोगों ने आपके चैनल को सब्सक्राइब किया है। विजिटेड अ चैनल पेज, जिन लोगों ने आपके चैनल के पेज को विजिट किया है, right. Liked any video from a channel, अगर आपके चैनल पे कोई वीडियो है एंड किसी भी वीडियो को अगर आपके ऑडियंस ने लाइक किया है, या फिर सपोज करो कुछ लोगों ने आपके चैनल के वीडियो को लाइक किया है, उसे भी ऐड दिखा सकते हो। Added any video from a channel to a playlist, अगर आपके चैनल पे कोई वीडियो है एंड किसी ने आपके वीडियो को अपने Playlist में उसे ऐड किया है तो आप उसे दोबारा ऐड दिखा सकते हो, आप उसे Re-Marketing Ad दिखा सकते हो, right. And shared any video from a channel, अगर आपके चैनल पे कोई वीडियो है एंड किसी ने उसे शेयर किया है तो आप उसे भी ऐड दिखा सकते हो, राइट। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ liked any video from a channel. अब यहाँ इस ऑप्शंस के बारे में देखते हैं, प्रीफिल ऑप्शंस, इसे मैं क्लिक करता हूँ एंड अब यहाँ पे है option start with an empty list. आप क्या चाहते हो, पिछले थर्टी डेज में जिन लोगों ने आपकी वीडियो को लाइक किया है आप उन्हें ऐड दिखाना चाहते हो, या फिर आपकी ऑडियंस जीरो से स्टार्ट होगी। तो मैं इसे कर लेता हूँ, जिन लोगों ने मेरी वीडियो को पिछले थर्टी डेज में लाइक किया है, राइट, उसे मैं चूज़ कर लेता हूँ, ओके। एंड यहाँ पे मेंबरशिप ड्यूरेशन, जिन ऑडियंस को आप ऐड करोगे, जो भी ऑडियंस आप बना रहे हो वो कितने दिनों तक इस लिस्ट में एडेड रहेंगे, राइट, आप ये सेलेक्ट कर सकते हो। एंड मैक्सिमम ड्यूरेशन है 540 डेज, तो मैं ले लेता हूँ 540, राइट। एंड, uh, यहाँ पे मैं करता हूँ क्रिएट।
बन गया। ओके एंड सपोज करो मैं ये चाहता हूँ, सपोज करो अब मैं ये चाहता हूँ कि किसी ने मेरे कुछ वीडियो को देखा है, मैं उसे ऐड दिखाना चाहता हूँ, मैं उसे Re-Marketing Ad दिखाना चाहता हूँ, राइट। तो उसके लिए आप ऑडियंस कैसे बनाओगे? सिंपल यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ एंड लेता हूँ YouTube यूजर्स, राइट, एंड यहाँ पे लिखता हूँ audience name, viewed certain videos, right, and यहाँ पे मैं ले लेता हूँ व्यूड सर्टेन वीडियोस, राइट। अब सपोज करो मैं क्या चाहता हूँ, किसी ने मेरे इस वीडियो को अगर देखा है तो मैं उसे ऐड दिखाना चाहता हूँ, राइट। इसका मैं यूआरएल लेता हूँ, गेट शेयरेबल लिंक, एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ इसका यूआरएल, इसे क्लिक कर लिया, राइट, एंड यहाँ पे मैं ले लेता हूँ with the past 30 days, okay, and, uh, duration 540 days, right, and simple create, बन गया हमारा न्यू ऑडियंस, राइट। अब मैं ये चाहता हूँ कि किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, जिन लोगों ने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है मैं उसे ऐड दिखाना चाहता हूँ, मैं उसे Re-Marketing Ad दिखाना चाहता हूँ जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है। सिंपल मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ एंड जाता हूँ YouTube यूजर्स पे, राइट, एंड यहाँ पे लिखता हूँ सब्सक्राइब चैनल, ओके, एंड यहाँ पे आप क्या लोगे, subscribe to a channel, okay, and यहाँ पे ऑलरेडी चैनल है, राइट। यहाँ से आप एडिट भी कर सकते हो अगर आपका कोई दूसरा चैनल है, एंड अगर दूसरा चैनल है, राइट, तो आप उसे भी लिंक करोगे अपने ऐड अकाउंट से, राइट। एंड यहाँ पे पास्ट 30 डेज, यहाँ पे मैं ले लेता हूँ 540, ओके, एंड सिंपल करता हूँ क्रिएट, बन गया हमारा, राइट। अब आपको बनाने हैं ऐड। तो फर्स्ट स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया, हमने ऑडियंस बना लिया, राइट। एंड सेकंड स्टेप आपको बनाने हैं ऐड। एंड ऐड बनाने का सिंपल वही तरीका है जो पहले से करते आ रहे थे। ओके, मैं यहाँ आ गया, राइट। एंड सिंपल मैं यहाँ पे करता हूँ न्यू कैंपेन पे click and create a campaign without a goal. And यहाँ पे आपको ले लेना है वीडियो, राइट। एंड आप जो भी फॉर्म चाहते हो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, right. Ad sequence, non skippable in stream, right. And मैं यहाँ पे रहने देता हूँ कस्टम वीडियो कैंपेन एंड करता हूँ कंटिन्यू। सी यहाँ पे आपको कैंपेन का नेम लिखना है, राइट। एंड यहाँ पे आप बिडिंग स्ट्रेटजी चूज़ कर सकते हो, राइट। वो सेम प्रोसेस है जिस तरह से आप पहले ऐड बनाते आ रहे थे, राइट। यहाँ से आप बजट एंड डेट डिसाइड करोगे, right. Networks, languages, location already मैंने बताया हुआ है पिछले लेक्चर्स में, राइट। एड ग्रुप का नेम आप यहाँ पे लिखोगे, राइट। एंड सिंपल आपको यहाँ पे डिफरेंस कहाँ आता है, ऐड तो आप जैसे बना रहे थे वैसे बनाओगे, राइट। एंड डिफरेंस यहाँ पे आता है, आप जाओगे ऑडियंस पे, आप सिंपल यहाँ पे क्लिक करोगे ऑडियंस पे, राइट। एंड आपको जाना है ब्राउज पे एंड यहाँ पे रीमार्केटिंग एंड सिमिलर ऑडियंस यहाँ पे आपको क्लिक करने है, राइट। एंड हमने जो ऑडियंस बनाया था वो तीनों, वो यहाँ पे आपको दिख रहा है, राइट। आपको सेलेक्ट कर लेना है जिन्हें भी रीमार्केटिंग एड दिखाना है, राइट। एंड देन ये सारा का सारा जिस तरह से आप ऐड बनाते हो वो आप करोगे, राइट। एंड जिस वीडियो को आप एज एन एड यूज़ करना चाहते हो उस वीडियो का यूआरएल यहाँ पे आप डाल दोगे एंड सिंपल आप करोगे क्रिएट कैंपेन, राइट। तो आई होप ये सारी की सारी चीज़ें आपको समझ आ गया होगा। If you like this video then please subscribe the channel. Thank you so very much.